तो चलो आज ऐसी सब्ज़ी बनाते हैं जो किसी को पसंद नहीं आती, बच्चों को तो खास कर नहीं पसंद आती, लेकिन ऐसे बनाएंगे ना कि बच्चे भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो इसके लिए ना सबसे पहले कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है, तेल को गर्म कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। फ्लेम को हाई पे रखेंगे। कुंदरू को पहले से अच्छे से वॉश कर लिया है, इसको काट लिया है टू पार्ट्स में काट के और बीच में से ना हल्का कट लगा दिया है, ठीक है। अब इसको फ्राई करना है, तब तक फ्राई करना है, तब तक फ्राई करते जाना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, ठीक है। ऐसे चलाते रहो चलाते रहो, फ्राई करते रहो। तो देखो यहाँ पे कलर चेंज हो गया, देख लिया ना। बस इस स्टेज के बाद हम इसे निकाल लेते हैं, ठीक है। अब बचे हुए तेल में हम डाल देंगे आलू। आलू को भी हमें फ्राई करना है जब तक इनका जो कलर है ना वो सोने जैसा नहीं हो जाता, यानी कि गोल्डन नहीं हो जाता है, ठीक है। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसको भी निकाल लिए। अब बचे हुए तेल में आपको थोड़ा और ऐड करना है तो डाल दो, वरना ऐसे ही बना लो। मैंने थोड़ा सा और डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे सूखी वाली लाल मिर्च लेंगे, वो डाल देंगे। इसके साथ ही सरसों पीली वाली नहीं है तो राई भी चलेगी। उसके बाद थोड़ा सा जीरा और प्याज दो स्लाइस में काट के इसको भूनेंगे थोड़ा सा गोल्डन होने तक, ठीक है। अब जैसे ही ये सुनहरा सा हो जाए ना, इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, और नमक डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे और जैसे ही थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए ना, इसके बाद इसमें मसाले ऐड कर देंगे। सबसे पहले इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच इसमें धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। स्पाइसी अगर चाहते हो तो और मिर्च बढ़ा देना। इसको मिक्स करेंगे, भुनेंगे थोड़ा सा। इसमें डालेंगे गार्लिक का पेस्ट एक चम्मच, ठीक है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक थोड़ी सी खुशबू आने तक। थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं ताकि ये जले नहीं, ठीक है। अब इसको और मिक्स करेंगे और इसको ना ऑयल सेपरेट होने तक पकाएंगे, ठीक है। मिक्स करते रहेंगे और देखो यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया। जैसे ही ऑयल निकल जाए ना साइडों से, बस इसमें डाल देंगे दो चम्मच दही और दही को अच्छे से मिक्स करेंगे। और इतना टेम्पटिंग लग रहा है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, मैं बता नहीं सकती, ठीक है। अब यहाँ पर ये शाही जैसा ग्रेवी लग रहा है, इसको कवर करके पाँच मिनट छोड़ देंगे और पाँच मिनट के बाद देख सकते हो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही अच्छे से ऑयल सेपरेट हुआ है। इसको हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और बाकी की जो सब्ज़ी हमने आलू और कुंदरू फ्राई करके रखे थे ना, वो इसमें डाल देंगे और इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा भुनेंगे, अच्छे से कोट कर देंगे मसाले के साथ, ऑयल सेपरेट होने देंगे, मतलब एक से दो मिनट लगेगा। मीडियम फ्लेम पे करेंगे हम ये सब। और ध्यान रखें, खड़े रहिएगा, जलाइएगा नहीं सब्ज़ी, मतलब लो भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम पानी डाल देते हैं, यानी कि दो कप के करीब में पानी डाल देंगे बस। और यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। और मिक्स करने के बाद ना इसको हम कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको कवर करके पकाएंगे अच्छे से और पाँच मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मतलब एकदम शाही कुंदरू बनाया हमने, बहुत ही मज़ेदार बनता है। इसको पूरी रोटी नान किसी के साथ भी खाओगे ना बहुत ही मज़ा आएगा। बस यहाँ पर आलू भी सॉफ्ट है और कुंदरू भी सॉफ्ट है, तो सब्ज़ी तो पक्की चुकी है हमारी। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताएं, और अगर अच्छी लगी है ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाएं। और और क्या, बस लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thank you for watching.